रोड पे देखते हैं कि बहुत लोग चलते हैं, लेकिन अगर मान लेते हैं कि आपसे या जो है किसी और से आपके नाम गाड़ी है, आप जो गाड़ी खरीदे हैं, आप बाइक खरीदे या कार खरीदे, जो भी आप खरीदे वो आपके नाम है, लेकिन आपसे हो जाए या मान लेते हैं किसी और से हो जाए, हो क्या रहा है, एक्सीडेंट हो जाए, यानी आप रोड पे चल रहे हैं, किसी कारण बस जो है एक्सीडेंट हो जाएगा, तो आखिर आपके साथ होगा क्या? एक्सीडेंट जब होता है तो बहुत सारे कंडीशन जो है निकल के आते हैं। अब यहाँ पर जो है, जो परिवहन मंत्रालय है वो कानून में किस प्रकार अब संशोधन कर दिया, अब जो नया कानून है यानी वर्तमान में, और ये देखें जब भी एक तरह से देखा जाए तो परिवहन मंत्रालय के द्वारा हो सकता है आगे आने वाले समय में और संशोधन किया जाए, लेकिन अभी वर्तमान में जो अगर देखा जाए कि वर्तमान में ये आप मान लेते हैं आपकी गाड़ी है, ठीक है, आपकी कार है, तो इस कार से क्या हो जाता है एक्सीडेंट, आप जाते हैं बाइक वाले को मारते हैं, बाइक वाला जो है कहीं उड़ जाता है, अब समझ सकते हैं उड़ेगा तो उसकी, उसके लिए दो कंडीशन यहाँ पर हो सकता है। एक यहाँ पर क्या हो जाएगा, पहला हो जाएगा कि एक्सीडेंट जैसे हुआ, ठीक है, एक्सीडेंट यहाँ पर जैसे हुआ तो एक्सीडेंट में वो एक तरह से गंभीर रूप से घायल है, रूप से घायल आप बोल सकते हैं यहाँ पर, तो पहला ये हो सकता है। दूसरा यहाँ पर क्या हो सकता है कि एक तो एक गंभीर रूप से वो घायल है, यानी ये घायल हो या गंभीर रूप से घायल हो। अब है कि वहां पर दूसरा कंडीशन ये होता है कि चलो एक्सीडेंट यहाँ पर हुआ और एक्सीडेंट में जो है उसकी मौत हो गई, उसकी मौत हो गई, तो ये दो कंडीशन जो है ये होना ही है, या तो वो घायल होगा नहीं तो उसकी मौत हो गई, या तो नहीं तो कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ तो आप वो उसको जो है एक्सीडेंट वो बड़ा हुआ ही नहीं, तो उस पर किसी प्रकार का कोई नियम कानून बनाने की जरूरत क्या है जब कुछ हुआ ही नहीं तो। लेकिन अगर मान लेते हैं एक बाइक से जा रहे हैं, मान लेते हैं आपके पास कार है, कार में दो केस होते हैं, कंडीशन हम इसलिए बोल रहे हैं ना, इसमें भी दो केस होते हैं कि इसको या तो जो चला रहा है ना, यानी कौन चला रहा है, इसको ड्राइवर चला रहा है, है ना, ड्राइवर चला रहा है। दूसरा क्या हो सकता है कि गाड़ी का मालिक ही चला रहा है, तो दोनों अलग अलग केस हैं। दो यहां पर भी दो हो सकता है कि आप गाड़ी नहीं चला रहे, दूसरा गाड़ी जो है आप चला रहे हैं। अब यहाँ पर एक्सीडेंट अगर होगा तो एक्सीडेंट में होगा तो गंभीर रूप से घायल होगा, नहीं तो उसकी जो मौत हो जाएगी। तो अब परिवहन मंत्रालय के द्वारा जो सड़क दुर्घटना के लिए अगर बात करें जो मामले हुए गए उसमें संशोधन करके नया कानून जो है लागू कर दिया गया। नया कानून जो लाया गया वो कानून है क्या, उससे क्या फायदा होने वाला? आखिर ये जो अगर ऐसी घटना होती है तो आपको बेहद एक तरह से समझने वाली जरूरत है और आपके पास जानकारी भी होना चाहिए कि आप क्या करेंगे। ऐसा नहीं कि आप उलझन में खुद फंस जाएं जानकारी के अभाव में और आपको कोई फंसा ले और आप जो है एक तरह से समझ सकते हैं कि इधर उधर पैसे की बंदोबस्त करने लगे कि हम कैसे छूटेंगे, क्या करेंगे, कहाँ जाएंगे, किससे मिलना पड़ेगा। पहले अपने अधिकार और कानून को तो समझ लें, क्या है कानून, देश में क्या नियम लगे हुए हैं, देश में क्या कानून है। रोड पे तो बहुत सारे लोग चलते हैं और कहीं ना कहीं देखा जाए तो डेली कहीं ना कहीं सड़क दुर्घटना जो है, सड़क दुर्घटना का जो मामला है वो होता ही है। अब है कि अगर रोड एक्सीडेंट हो जाता है, अब इसमें गाड़ी जो चला रहा है यहाँ पर, ये कंडीशन में हम बात करेंगे, गाड़ी को जो है ड्राइवर यहाँ पर ड्राइवर जो है वो चला रहा है। तो अगर ड्राइवर चला रहा है, अब गाड़ी वो किसी, कोई भी गाड़ी है, कहने का मतलब है वो कार है, ठीक है, या वो बस है, तो बस यानी पब्लिक गाड़ी है बस, या कोई ट्रक ही है, ठीक है, ट्रक ही है, कोई भी गाड़ी हो सकता है। आ, उसको कौन चला रहा है? ड्राइवर चला रहा है। तो ड्राइवर अगर चलाया, ठीक है, अब वो क्या कर दिया, उस गाड़ी का कर दिया एक्सीडेंट, ठीक है, रोड पे कर दिया एक्सीडेंट। तो एक्सीडेंट के केस में जो है, अब ये कार और बस और ट्रक के मालिक तो कोई होंगे, है ना, तो मालिक पर कोई भी जो है आंच नहीं आने वाला है। क्यों ऐसा क्या नियम बना दिया गया, क्यों नियम बना दिया गया? आखिर जो जिसके नाम से गाड़ी है उस पर किसी प्रकार नहीं। इसमें दो कंडीशन करते देखें, गाड़ी चलाने वाला कौन है, कार चलाने वाला, बस चलाने वाला, ट्रक चलाने वाला, उसका ड्राइवर है, उसके पास ड्राइविंग लाइसेंस जो है, है और यानी गाड़ी चलाने का पूरा पूरा उसके पास जो है अधिकार है। अगर उसके पास लाइसेंस उस गाड़ी को चलाने के लिए अगर वो एलिजिबल है तो, मतलब कार के लिए, बस के लिए, ट्रक के लिए, पब्लिक ट्रांसपोर्ट के लिए, तो उस सब के लिए लाइसेंस के अलग अलग टाइप है, वो भी हम कभी बता देंगे आखिर क्यों ऐसा टाइप बनाए गए हैं। और सबके लिए जो है आप अगर कोई ट्रक अगर कोई व्यक्ति चला रहा है तो ट्रक चलाने के लिए उसके पास लाइसेंस मौजूद अगर है, साथ में जो है इस ट्रक ड्राइवर का जो लाइसेंस होगा, मतलब ट्रक ड्राइवर का जो है यहाँ पर लाइसेंस और साथ में जो है यहाँ पर ट्रक के कागजात, ठीक है, कागजात। तो अब कागजात में अगर मान लीजिए ट्रक का ड्राइवर के पास लाइसेंस नहीं है, ट्रक के कागजात नहीं है, तब यहाँ पर जो कार, बस और ट्रक के मालिक हैं उस पर भी गाज गिरेगा। गाड़ी रखे हैं, गाड़ी का कागज नहीं है, दुरुस्त नहीं है, आप वैसे ड्राइवर को रखे हुए हैं जिसके पास ड्राइविंग लाइसेंस उस गाड़ी को चलाने के लिए नहीं है, तो गाज तो आप पर गिरना ही है। यही कहता है नया कानून। नया कानून यही कहता है कि यानी इस उसी समय ये ड्राइवर उलझन में पड़ेंगे, जो है जब एक कहने का मतलब क्या होगा कि जो गाड़ी है उसका सारा डॉक्यूमेंट सही है, ड्राइवर के पास ड्राइविंग लाइसेंस भी है, लेकिन वो कर दिया एक्सीडेंट और एक्सीडेंट में सामने वाला व्यक्ति जो है वो गंभीर रूप से घायल हो गया या दूसरा उसका जो है यहाँ पर मौत हो गया, दोनों केस में यहाँ पर ड्राइवर पर गाज गिरने, गिरने वाला है। ड्राइवर के पास ड्राइविंग लाइसेंस हो चाहे नहीं हो, उसके द्वारा गल, यहाँ पर गलती किया गया। अब ये क्या किया, बाइक वाले को आके ठोक दिया, तो बाइक वाला उड़ गया, उसका एक्सीडेंट हो गया, उसकी मौत हो गई। तो अब यहाँ पर जो एक्शन कार्रवाई की जाएगी, ये गाड़ी को जो चला रहा था, ये गाड़ी का जो ड्राइवर था उस पर सिर्फ कार्रवाई होगी। गाड़ी में जो बैठे हुए थे उससे उसको कोई लेना देना नहीं है, है ना, उस पर किसी प्रकार का कोई कार्रवाई नहीं होगी। और गाड़ी का अगर ये मालिक व्यक्ति चलाने वाला नहीं है तो भी उसके ऊपर जो है कोई कार्रवाई नहीं होगी। तो कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो इसमें और साथ में एक और जो यहाँ पर बदलाव किए गए कि अगर ऐसा किसी प्रकार का कोई हादसा जो है वो ड्राइवर से होता है तो यहाँ पर जो गाड़ी गाड़ी का मालिक है, ठीक है, मालिक है, मालिक और जो है बीमा कंपनी है, मतलब अगर कोई आप बीमा लेते हैं तो बीमा कंपनी का जो है यहाँ पर आ, कोई भी जिम्मेवारी नहीं रहेगा, ठीक है। यानी इसमें ना तो गाड़ी के मालिक का कोई जिम्मेवारी है, अब गाड़ी के मालिक गाड़ी कहीं लेके ड्राइवर गया हुआ है, वहाँ पर वो जो है सामान लोड करने के लिए गया है या कहीं पर पैसेंजर लाकर जो है वो एक तरह से ट्रैवलिंग कर रहा है, तो यहाँ पर गाड़ी के मालिक पर जो है किसी प्रकार का कोई गाज नहीं गिरने वाला। कोई पब्लिक गाड़ी है, कोई प्राइवेट गाड़ी है, उसमें भी बहुत सारे कंडीशन अलग अलग हैं। अब रही बात यहाँ पर जो बीमा कंपनी की बात है, तो बीमा कंपनी की भी कोई जिम्मेवारी इसमें नहीं आएगी। अब है कि अगर जो ड्राइवर है उसके खिलाफ केस तो दर्ज होगा और उसी पे कार्रवाई होगी। अब ये सवाल होता है कि क्या जो इस केस में जब मान लेते हैं कि जो गाड़ी का मालिक है उसकी कोई गलती नहीं है, तो देखिए उसको पूछताछ के लिए बुलाया जा सकता है, ठीक है, कुछ भी अगर पूछताछ करनी है तो उसके लिए बुलाया जा सकता है, अन्यथा जो है किसी पर क्यों मतलब बुलाने की कोई जरूरत नहीं है अगर उसकी गलती नहीं है तो। अब है कि अगर मान लेते हैं कि कोई भी पैसेंजर वाहन हो और उसमें हादसा होता है और हादसा में कोई जो भी अब एक्सीडेंट हो गया, अब बाइक चालक है या जो भी है उसकी अगर मौत हो जाती है, तो इसमें अब जो है जो ड्राइवर है, इसका इसका जो ड्राइवर आप देख रहे हैं, ठीक है, ड्राइवर के खिलाफ जो है यहाँ पर खिलाफ यहाँ पर धारा जो है, धारा आईपीसी का धारा है, आईपीसी की धारा जो है 279, 304, इन सभी धाराओं के तहत जो है केस दर्ज किया जा सकता है। और केस दर्ज करने के बाद जो है पूरी जांच करके एक रिपोर्ट सबमिट किया जाएगा कि आखिर क्या हुआ, कैसे हुआ। और उसके बाद उस मान लेते हैं उसकी जितनी बड़ी गलती है, अगर एक्सीडेंट में गंभीर रूप से घायल है तब उसको कम सजा मिलेगा, जल्दी वो छूट जाएगा। अगर उस व्यक्ति की मौत हो गई एक्सीडेंट में और सरासर गलती जो है चलाने वाले यानी उस ड्राइवर की है, देखें सारा कंडीशन हम क्या बोले, एक रिपोर्ट सबमिट किया जाता है और उस रिपोर्ट में ये देखा जाता है कि आखिर ड्राइवर की गलती है या नहीं है। यानी वो एक तरह से पब्लिक ट्रांसपोर्ट ही क्यों ना हो या ट्रक हो या कार हो, उसमें ये चीज जो है एक रिपोर्ट में, ठीक है, उस समय उससे ये घटना हुआ, उसको अरेस्ट कर लिया गया, उसके ऊपर जो है कार्रवाई किया गया, लेकिन बाद में जब एक रिपोर्ट सबमिट किया जाएगा तो ये जरूर देखा जाएगा कि आखिर इसमें गलती किसकी है। जब मामला कोर्ट में जाएगा, उस व्यक्ति को सजा सुनाने की बात आएगी तो उस समय देखा जाएगा अब इसकी गलती, इसके सामने कोई आ गया डायरेक्ट, ठीक है, डायरेक्ट अगर ऐसा कोई प्रूफ है जो कि वहां दिखाया गया कि डायरेक्ट इसके सामने कोई आ गया, तब तो इसकी गलती है नहीं, है ना। अब वो कोई छोटा गाड़ी वाला था या साइकिल वाला था या मोटरसाइकिल वाला था, उसकी मौत हो गई, तो जब इस ड्राइवर की कोई गलती ही नहीं है तो इसके जब इसका रिपोर्ट जाएगा वहां पर तो इस पर किसी प्रकार की कोई कार्रवाई नहीं होगी। तो ये जो है नया कानून है। ये परिवहन मंत्रालय ने जो सड़क दुर्घटना के बहुत सारे जो नियम है, बहुत सारे जो कानून है उसमें बदलाव किए हैं और हम आपको जो है एक एक करके सभी नियम जो है बताएंगे ताकि आप जो है एक तरह से अच्छे से जान सकें उसको और ऐसी दुर्घटना होने पर सतर्क रह सकें। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक जरूर कर दें, चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।